गुलबरगा डिस्टिक तालुका जेवरगी अंकलगा विलेज में मस्जीद की जगा पर गणेश मूर्ती बनाने की साजिश को लेकर कल यानि 27 नवंबर को दो समुदाय के बीच फत्तर और लाठियों से मार पीड की गई और मस्जीद में घुसकर कुछ सरपसंदों ने तोड़फोर कर दंगे वड़कानी की पूरी कोशिश की है पर इन हालात में गुलबरगा डिश्टिक एसपी अदूरु शिरिनिवासुलों ने इमिडेट मौकाय वायदात पर पहुंच कर हालात को खाबू किया और विलेज में सेक्शन 144 लगाया गया है कल से इस मारपीड और मस्जिद में हुई तोड़फोर के फुटेज सोशल मीडिया पर वायरल हो रहे है इस मामले से जुड़ी पूरी हकीकत यानि ये जगड़ा किस वज़ा से हुआ है ये जमीन किसकी है गडेश मूर्थी क्यों बनाई जा रही है और इस जमीन से किसका क्या तालुक है तमाम डीटेल्स आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे अंकलगा विलेज में तमाम हर मजब के लोग इस बाद से वाकिफ हैं कि ये विलेज में मौझूद खदीम जामिया मस्जिद 1974 के तहट गजेट नोटिफाइड वक प्रपरटी है जहां कुछ सरपसंदों की जानेब से मस्जिद की जमीन पर गणेश कट्टा बता कर अवाम को गुमरा किया जा रहा है गाओं में मस्जिद के बादू मस्जिद की जमीन पर एक कट्टा मौझूद था जहां पूरे गाओं के लोग जमा होते और कई फैसले यहां किये जाते थे यहां मौझूद कट्टे को पुरा गाओं पंचाच चौड़ी कट्टे के नाम से जानता था लेकिन कुछ गंदी जहन रखने वाले लोग जानबूच कर माहौल खराब करने की सोंच लेकर मस्जिद की जगा पर गणेश मूर्ती बनाने का काम शुरू कर दिये थे जब मस्जिद के जिम्मेदार और गाओं के लोगों ने रोकने की कोशिश की तो गुंडा गर्दी कर मस्जिद के जिम्मेदारों को डराया गया और जैसे तैसे जमीन पर कंस्ट्रेक्शन वर्क शुरू हुआ ये वाखिया आज से तीन महेने पहले का है जब इस बात की इतेला गुलबर्गा डिश्टिक वर्क आफिसर और चेर्मेन हभीब सरमस को मिली तो ये अंकलगा विलेज को पहुँच कर मस्जिद की जगा पर इलीगल कंस्ट्रेक्शन करने वालों से कंस्ट्रेक्शन का परमीशन और जमीन के दस्तावेज पूछे तो इनके पास किसी तरह के कोई डॉकुमेंट्स मौजूद नहीं थे बिना किसी दस्तावेज के कुछ सरपसंद लोग जान बूच कर मस्जिद की जगा पर मंदीर का काम शुरू कर दिये थे तीन मेहने पहले से वकबोर्ड के जिम्मेदार लगातार पोलिस में शिकायत करने के बावजूद पोलिस की जानेब से किसी तरह का कोई अक्शन नहीं लिया गया हालात को बिगरता देख वकबोर्ड ने इस मामले को पूरे दस्तावेज के साथ ओयस नमबर 14 बार 2023 के तहट कोट में अप्लिकेशन फाइल किया था दस्तावेज के बुनियाद पर कोट की जानेब से वकबोर्ड के फिवर में इस्टे ओडर दिया गया है कोट के ओडर के मताबिक ये बाद साफ है कि अब इस जगा पर किसी तरह का कोई कंस्ट्रक्शन नहीं किया जाएगा और देर मेना पहले कोट के ओडर के मताबिक दुबारा कंस्ट्रक्शन ना किया जाए इसलिए यहाँ पोलिस को तहनात किया गया था इसके बावाजूत कुछ फितना परस लोग इस जगा पर फत्तर लगवाना और दिगर किसी भी बहाने से कुछ ना कुछ शिर्खाने कर रहे थे जिससे माहौल खराब हो कल याने 27 नॉवंबर को यह मामला इतना बिगड़ा के यहां दोनों गुरुप के बीच हाता पाई हुई और फत्लर और लाठिया बरसाई गई और मस्जित के अंदर घुस कर तोड़पूर करने का वाखिया भी पेश आया है हालात को ज्यादा बिगड़ता देख गुलबर का इसपी अदुरु शीनिवासलू मौखाय वारदात पर पहुंचे और फसाद बनने से रोका और फसाद करने वालों को गिरफता कर अंकलगा विलेज में सक्षन 144 नाफिस किया गया है तहसिलदार अडिशनल एसपी और एरिया पॉलिस इंस्पेक्टर की मौझगी में वाखबोड आफिसर और चेर्मन हबिब सरमस ने हालात कर जायजा लिया और तमाम फितना परस्तों के खिलाफ एस्ट्रिक एक्शन लेने का मुतालिबा किया गया है वाखबोड के जिम्मेदार और पॉलिस डिपार्टमेंट ने अंकल का विलेज में तमाम रहेवासियों से अमौन और भाईचारगी को बर्खरार रखने की गुजारिश की है कोट में यह मामला चल रहा है और कोट ने दोनों पार्टियों को दस्तावेश जमा करने का आदेश दिया है इसके बावजुद इस तरह की हरकत इस बात की गवाई है कि यहां कुछ लोग जानबुच कर माहल खराब करना चाहते है पोलिस डिबार्टमेंट को चाहिए जो कोई भी इस आलात कर जिम्मेदार है उन पर इस्टिक एक्शन लिया जाए आदेश बाव एक्शन लिया जाए अवर असोसियेट्स यारिद्धर और वकंसर्ण विक्तिरिक कर्ष्पुटू याक्सी इतरा पोस्ट माडिधिया अंत तेल्ड कर्षिदागा आटायम अल्डी इब्बरु एरडु ग्रूप्स नड़वे सोल्पा वागवाद नडिजिए अधल्ला डीटेलल अल्ले नाम तक् आटेसनों डिस्पर्ष माड़े काल्स कोट्टेगी आमेले अवर एन कमपनेल पोस्ट माड़े अधिया अधू अधू याक्सी इतरा पोस्ट माड़े अंत वन्नु कर्षिदागा इक इकड़े अवर अवर परवागी इन्नु केलवर वन्दू वग्वाद नड़ आमेले होगे पासाँतों अभर के काszystे पोस्ट माड़े हैं? आपोजिट परवागिन अवरो करने से तर आटायम में मात्तिन चप्टूनेल तर आटायम में लोगार अधू नपक्क्के गनपति कूर्सों संब्ध वांगी तसीदी पक्कत लेरो जागुत तुरोवाद वाग एड़ु गुम्पुवे नडवी आगिरो चेकड़ा अधू इ आटे निल्ला इड़ जागा यारू सेरु जागा आंत वण्दो विवादा एक्त्थू आधू तईसल दार अवरू पीडेवरु बंदू अधल्ला सर्विय मात्सी तुरोभ पक्चेल शेलिद मेल आज आलो के साल्व आगिरी इधेने इधू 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 रिटेस्ट भुद भीदर फर्दर इस्केलेत आगबार रख भी वह इस नहीं पुटी है अदि यह पहले परस्यों नहीं पुटी हुट्पुरिय। कारब करल पीजार को जो कि अपने थे कार दो जी ना प्रफ एला पार में यह जो केमा नोगे क्यों पुछ जो स्वार प्रफ एट जिर जार भांगिए ए इस मुझाना प्रफ जाला पेस्विल आगी अगा दो जिए यह सब्टने प्रफ एले नोगे सिन्न आप जो कोड़ा हैं परदराग एल्ला प्रिवेंट्व च्छन प्रिवेंट्व स्टप्स तोगोंडी देग। अधियत का माया परदरीनों इधु हश्ति बेलवाने का आथवाईदु मतु हुदे गळाटे को फोटेग कोड़ वारी फेली ना involved को प्रिउससु मतु है को अवर इनदो नौ नौ इनौ इन्नौ शिचेशन आजमाइज माँ जाजी आज़े आज़ागकर दे आज़ा मत्ताद आपने अटेक बूपने टवेश्टार आट लेश्ट अटेक्री वेश्ट पीचुन पाट्रा इसेसी टाइब है में आट सबस्क्ते लिए च्छैब्यों इसेक्टी न्सेप्सी बागड़ागर इस विडिर्वी त्रोफेश्टी इहन प्रफेश्टी कोस्षर्य। दिस्कांट्स विस्ट फर देटेज और फ्री कर्यर चांसलिंग अग्जी रोड अधर्श नगर कलबुर्गी